इस सारे मामले में बहुत पहले मेरे को एम्स के एक डॉक्तर जो आज के दिन इस कमिटी में है नाम नहीं बोलूगा क्योंकि उनसे मैंने पुछा नहीं है कि बताना चाहिए कि नहीं बताना चाहिए उनका नाम लेकिन उन्हों उनको मैंने फोटोग्रास भेजे थे जो मीतू क खुद के खीचेवे फोटो थे जो सुशान की बेहन की खीचेवे फोटो थे और उन फोटोग्राफ्स को देख करके उन्होंने मेरे से कहा था कि ये 200% death by strangulation है ये suicide हो ही नहीं सकता सुशान सिंग राजपूत के पिता के वकील विकास सिंग ने ये बयान आज से 10 दिन पहले ही दे दिया था और इशारा कर दिया था कि एम्स के एक डॉक्टर ने उन्हें बताया है कि ये 200% murder है तो अब सुधीर गुपता क्यों बोल रहे हैं कि ये suicide है अब उन पर सवाल उठ र के reaction दिखाते हैं सबसे पहले सुषान सिंग की बहन श्वेता सिंग कीरती ने लिखा this kind of U-turn must be explained जो सुधीर गुपता ने जो U-turn लिया है इसका उन्हें explanation देना चाहिए अब सुनिये इशकरन सिंग बंडारी ने क्या कहा उनने कहा not surprise at what Republic shot मैं है रान नहीं हूँ कि जो कुछ भी Republic ने दिखाया डॉक्टर सुधीर गुपता has talked to me also and had many suspicions on Mumbai autopsy सुधीर गुपता ने मुझसे भी बात की थी और बताया था कि Mumbai की autopsy report में काफी संदिग्द चीजे हैं why did he change and did opposite और वो बदल क्यों गए अब वो बिलकुल इससे उल्टा बयान क्यों दे रहे हैं need investigation इसकी ज नाच होनी चाहिए good that Republic has recorded him ऐसा अच्छा है कि Republic ने उसकी बाचित रिगॉर्ड करी आप सुनिए सुब्रमन्यन स्वामी क्या कह रहे हैं उनके बारे में इशकरन सिंग बंडारी has worked for past few days on dr. सुधीर गुपता समर्सौल इशकरन सिंग बंडारी डॉक्टर सुधीर गुपता के बारे में पिछने कई दिनों से काम कर रहे हैं वो मीडिया से मिलेंगे इशकरन सिंग मंडारी मीडिया से बात करेंगे अब CBA को चाहिए कि सुषान सिंग राश्कुत मामले में एक और दर्ज की जाए 302 के तहप आपको ये भी बता दें कि dr. सुधीर गुपता पर health ministry बड़ा action ले सकती है क्योंकि इस तरह की गलतिया या यू कहें कि जान मुझकर की जाने वाली गलतिया वो कई बार दोरा चुके हैं कई बड़े cases में वो गलतिया दोरा चुके हैं लेकिन इस बार सुधीर गुपता की ये गलती हर कोई बरदाश नहीं करेगा या फिर यूँ कहें ये जान मुझकर किया गया शर्यंत्र बरदाश नहीं किया जाएगा